संपत्ति विवाद में जो यहाँ पे सवाल है कि सर मेरे पिताजी के नाम पर जमीन है और उनके भाई दाखिल खारिज पैसा देकर करा लिए और मेरे पिताजी को बाद में पता चला कि जो फर्जी तरीके से दाखिल खारिज करा लिया है और उसके लिए मुझे क्या करना चाहिए। देखिए, अगर कोई अधिकारी के द्वारा पैसा लेकर अगर दाखिल खारिज किया जाता है, ठीक है, मान लेते हैं जो अंचल अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, अगर कोई भी अगर ऐसा करना तो गलत है कि किसी व्यक्ति का पर्सनल दाखिल खारिज बिना बंटवारा का नहीं किया जा सकता। हाँ ठीक है, आप उसका सुनवाई करें, दूसरे पार्टी को नोटिस करें, जो आपका पावर है आप उसका यूज करें, लेकिन बिना सहमति का दाखिल खारिज करने का भी कोई पावर नहीं है। अगर ऐसा किया गया तो आप सबसे पहले उसको रद्द कराने के लिए जो इसके लिए बनाया गया डीसीएलआर है ना, यानी अनुमंडल में अधिकारी, यानी अनुमंडल में अधिकारी जो है नियुक्त किया गया, आप अपने अनुमंडल में है ना जो है वहां पे भूमि सुधार विभाग है, उसके अधिकारी हैं, वहां पे आवेदन कीजिए उस दाखिल खारिज को रद्द कराने के लिए। पहले वो रद्द होगा, उसके बाद आगे का प्रक्रिया आपको करना पड़ेगा। तो पहले रद्द कराने के लिए, ताकि पार्टी को नोटिस जाएगा कि आप जो दाखिल खारिज कराए किस आधार पे कराए। जब भाई है, बंटवारा नहीं हुआ है, तो आपका दाखिल खारिज कैसे हुआ, आपके पास क्या प्रूफ है, पंच, पंचनामा हुआ या अन्य कोई बंटवारा हुआ, कैसे हुआ, तो वो दाखिल खारिज जो है वहां से वो रद्द हो, हो जाएगा। अगला जो सवाल है कि सर हमारे भाई ने खेत बेच दिया बिना घर में किसी को बताए, हम दो भाई हैं, छोटे भाई ने अभी बंटवारा नहीं हुआ था और लेने वाले जो है वो चकरोड साइड घेर लिया और वो नाबालिग था, आधार कार्ड में उम्र बढ़ाकर आप पीएस फाइल कर दीजिए बिना सोचे समझे। जो भी घेर लिया, ये कर लिया, उसको समझ में आ जाएगा कि जब मामला न्यायालय में जाता है, ठीक है, तो तो समझ में आ जाएगा कि वहां पे उसका जो है क्या प्रक्रिया होता है। पार्टीशन सूट फाइल कर दीजिए, भाई को भी नोटिस कीजिए। सबसे पहले आने वाले आगे वाले जो समय होगा ना, अगर आपका पार्टीशन सूट है तो सबसे पहले जितना भी बिक्री होगा वो अमान्य होगा। कोई भी जमीन का बिक्री जो है उस पर आप स्टे ले सकते हैं, कोई भी जमीन का बिक्री नहीं होगा जब तक आपका पार्टीशन क्लियर नहीं होता। अगर कोई करेगा भी तो वो ऐसे भी। दूसरा है कि पार्टीशन में अगर वो जमीन बेच दिया गया तो उसमें आपका भी शेयर है, ठीक है, तो इसीलिए अगर वो अब आपको जो है अगर रोड साइड या जो भी साइड है हिस्सा नहीं मिला तो हिस्सा भी मिलेगा आपको।
अगला सवाल है कि सर सत्तर साल का कब्जा है, टाइटल किसी के नाम नहीं है, ओनली जमाबंदी है, गवर्नमेंट जो है ऑफिशियल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाला हर साल कब्जा करने आ जाता है। 1916 उन्नीस का गवर्नमेंट के पास कोई टाइटल अधिकार नहीं मिला। जमीन 100 साल से अधिक जो है किसानों के पास है, फसल जो है वहाँ पे बिजली होती। हाँ देखिए, इसमें अगर आपका 70 साल से कब्जा है ना, तो आप अगर मान लेते हैं सरकार का डिपार्टमेंट ही आपके पास आता है तो आपको न्यायालय जाने का पूरा अधिकार है, इसलिए कि आप 30 साल से उस ज़मीन से ऊपर रह रहे हैं और उसमें आप मालिकाना हक का दावा कर सकते हैं। अगर कोई कब्जा करने बार बार आ जाता है ना, तब न्यायालय में जाना चाहिए, और नहीं तो कोशिश करना चाहिए कि अधिकारी से बात करें और आपका वो बंदोबस्त हो जाए आपका ज़मीन, ठीक है, ताकि समय से ज़मीन कब्जा भी है, तो प्रयास करना चाहिए इस पर, और नहीं तो आपका न्यायालय में जाने के बाद आपको मालिकाना हक तो मिलना ही है। इसलिए अगर कोई भी सरकारी ज़मीन हो या कोई अमान्य संपत्ति हो, उसमें अगर मान लेते हैं किसी व्यक्ति का संपत्ति है तो 12 साल, अन्यथा जो है अगर 30 साल से अधिक उस पर कब्जा पे हैं तो आप मालिकाना हक का दावा कर सकते हैं। अगला जो सवाल है कि हमारे पूर्वजों का ज़मीन है जो कि अप्रॉक्स 40 ईयर से हमें दखल में है, जिसका किसी ने सर्वे कराकर अपने नाम करवा लिया है, नीलामी जो है बता रहा है, जो कि पुराना खतियान हमारे पूर्वज के नाम है जो है। और देखिए जो भी है, अगर पुराना है नाम नया में नहीं आया ना तो उसके लिए टाइटल सूट कर दीजिए। वो नीलामी का अगर सही तरीके से नीलाम हुआ होगा तो दस्तावेज दर्ज होगा, नहीं होगा तो फर्जी दस्तावेज होगा तो उसका कोई मान्यता नहीं होगा। बहुत लोग फर्ज बहुत लोग फर्जी दस्तावेज बना के भी ऐसा काम किए हैं, तो फर्जी दस्तावेज होगा तो उस नीलामी का कोई मान्यता नहीं होगा अगर सरकारी रिकॉर्ड में कोई भी दस्तावेज नहीं मिला तो। तो इसलिए न्यायालय में जाइए और उस पर टाइटल सूट जो है कीजिए, और जो है ये टाइटल सूट में आप मेंशन करेंगे कि आपका ज़मीन जो है किसी कारणवश जो है एक तरह से जानकारी के अभाव के चलते दूसरे व्यक्ति के नाम से सर्वे हो गया, जबकि पुराना टाइटल आपके पास है। अगला जो सवाल है कि अगर समान अधिकार है तो माँ बाप को रखने का भी समान अधिकार होना चाहिए ना, कुछ दिन बेटा रखे या कुछ दिन बेटी भी रखे अपने माँ बाप को। देखिए ये तो आ, बिल्कुल यहाँ पे अगर इसको देखा जाए ना तो बे, बेटी भी करती है माँ बाप को, और रखने का ये अगर अधिकार इस तरीके से लोग जो है एक कानूनी संपत्ति का अधिकार दिया गया है बेटी को भी, इसलिए कि बेटी भी उसी परिवार में जन्म लेती है और बेटी भी ऐसा नहीं है कि बेटी भी ऐसा नहीं है कि माँ बाप को नहीं करती है, बेटा भी करता है। लेकिन हाँ, जो सबसे पहले इसमें ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुछ दिन ये करे कुछ दिन ये करे। आप अपने स्वेच्छा के लिए जो है अपना एक तरह से अब ये क्या होता है, सबसे बड़ी बात आप देखें, ये सबके स्वेच्छा पे डिपेंड होना चाहिए, ठीक है। और होता है कि जैसे कि मान लेते हैं कि अगर इसमें कुछ तरह का कोई भी परेशानी है, ठीक है, जो भी किसी तरह का परेशानी है, पारिवारिक परेशानी है, तो उसको, हाँ, उसका निपटारा कर लिया जाए, ठीक है। लेकिन हमारा कानून जो है वो बेटियों को भी संपत्ति में अधिकार दिया है, तो उसको जो है बिल्कुल एक्सेप्ट करना चाहिए और मानना भी चाहिए। अगला जो सवाल है कि पत्नी की संपत्ति में पति का कितना अधिकार है। संपत्ति पति की कमाई से अर्जित की गई है, पत्नी के मरने के बाद क्या होगा? देखिए, मरने के बाद फिर पति के नाम पे संपत्ति हो जाएगा, लेकिन पत्नी के नाम से अगर वर्तमान में संपत्ति, तो पति उस पे पति का जीरो अधिकार होगा, मतलब कोई अधिकार नहीं है। अब कानून में जाने के बाद ये प्रूफ करना कि पति अपनी कमाई से पत्नी का कोई इनकम का स्रोत नहीं है, जो बहुत तरह की बातें हैं, तो उसमें जो है एक तरह से टाइटल पति चाहे तो जीत सकता है इस केस में, जैसे इसमें संपत्ति पति की कमाई से खरीदा गया, जबकि पत्नी जो हाउस वाइफ है उनका कोई कमाई का स्रोत नहीं है, कि इसलिए अगर पत्नी भी दिखाएगी कि नहीं मेरा भी इनकम है, मेरे भी अकाउंट में पैसे आए हैं, उस समय इतने पैसे आए, तो ये पैसे इस माध्यम से आए, तो बहुत तरह का चीज़ है, ठीक है। तो इसलिए वो कानून पर डिपेंड करता है कि आपका जो मामला है वो किस तरीके से स्ट्रांग है। अगर पत्नी का भी इनकम का स्रोत है, पत्नी के पास भी उस टाइम पैसे थे जिस जितना का वो संपत्ति है, तो फिर आपका वहां पे कोई भी हक नहीं बनेगा। अगला जो सवाल है कि 1905 में खतियान में दादाजी का नाम है और उन्नीस सौ बासठ में न्यू सर्वे हुआ तो दूसरा हो गया, यही तो गड़बड़ी किया गया खतियान में, ठीक है। तो खतियान में अगर ऐसा गड़बड़ी है तो आप उसके लिए टाइटल सूट कर सकते हैं कि आपका नाम है और उस समय जो है गड़बड़ी करके दूसरे व्यक्ति का नाम जो है वो सर्वे हो गया, ठीक है। 1980 में उस इंसान के दादाजी का एक बेटा जो है पूरा लिखा लिया और जो है और रसीद दाखिल खारिज सब जो है यहाँ पर हो गया। ऐसे हमें हमें क्या करना चाहिए, प्लीज कुछ जवाब। देखिए जो भी है आप पहले टाइटल सूट कीजिए, आपका पुराना टाइटल है, अब नया में कौन लिखाया, आप 5 बार खरीदे, ठीक है। लेकिन जो यहाँ पे सर्वे हुआ वो सर्वे का आधार क्या था, किस आधार पे सर्वे हुआ है ना, तो ये बहुत तरह की बातें हैं, तो आपको इसका सुधार के लिए लेकिन न्यायालय में जाना चाहिए। अगला जो सवाल है कि पिता अपने संपत्ति से लड़की का नाम हटा दिया है तो उसके लिए मेरे को क्या करना है? अगर पिता जो है अपनी संपत्ति से लड़की का नाम हटा दिया है तो आप वंशावली तैयार करके सिविल सूट दायर कर दें अपना हक के लिए, यानी पार्टीशन दायर कर लें, बिल्कुल आपको हक मिलेगा।
अगला जो सवाल है कि सर मेरा एक ज़मीन है और इसका मालिक दो बहन है और एक का शादी हो गया और एक जो है और उसका पति ज़मीन बेच दिया, लेकिन जो पता कैसे करें कि ज़मीन कितना बेचा है बिना बंटवारा के, उसमें एक बहन का हिस्सा। देखिए ज़मीन का जो प्लॉट है, मतलब जो भी प्लॉट होगा, ठीक है, ज़मीन का मतलब जो भी दो बहन के नाम से है, तो कर्मचारी से मिलिए, ज़मीन का अगर जमाबंदी पता है तो इन्फॉर्मेशन पता कर लीजिए कि ज़मीन जो बेचा गया उसका दाखिल खारिज जरूर करवाया होगा, दाखिल खारिज करवाया होगा तो क्या कहते हैं उसमें प्लॉट घटा होगा, तो वहाँ से इन्फॉर्मेशन के लिए आप जो है ना कर्मचारी का होगा तो वहाँ से इन्फॉर्मेशन के लिए आप जो है ना कर्मचारी से बात कर सकते हैं। तो उसका कुछ बेसिक कॉस्ट भी आपको हो सकता है पे करना पड़े, तो कम जाएंगे वहाँ पे कर्मचारी से बात करेंगे और उसका इन्फॉर्मेशन निकाल लेंगे, ठीक है, मतलब अपने अंचल में जाएंगे, ठीक है, और वहाँ पे जो आपका जो ज़मीन का विभाग है वहाँ के जो कर्मचारी हैं उससे इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए बात करेंगे कि किसमें कितना ज़मीन आपका बचा हुआ है। अगला जो सवाल है कि सर मेरे माँ के नाम से मकान है और मेरा भाई ने प्लॉट का कागज़ लेकर जो है यहाँ पे लोन लेना लेने के लिए है कर जो है ना और मकान बेचने में लगा है, सर बताओ इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। देखिए अगर ये चीज़ भाई आपका कर रहा है ना तो सबसे पहले आप अपना हिस्सा अलग कीजिए, कोशिश कीजिए। अगर आपका मानते ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो ग्राम पंचायत से हो जाए मामला, नहीं होता है तो सबसे पहला काम यही होता है कि वो बेच नहीं पाए उसके लिए पार्टीशन लगाने से होगा क्या, पार्टीशन केस फाइल होगा। अगर आपको पता चल जाएगा तो आप रजिस्ट्रार के पास आवेदन दे देंगे कि इस पे केस चल रहा है, इसका रजिस्ट्री नहीं किया जाए तो, या आगे उसका रजिस्ट्री कर भी देगा तो दाखिल खारिज भी नहीं होगा। तो इसलिए वो करना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपका मान लेते हैं भाई मकान को ही बेच रहा है तो क्यों ना आप पार्टीशन सूट करके अपना हिस्सा को अलग कर लें। तो ये आपको आपको जो है करना बेहद ज़रूरी है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।